अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम Exercise 12.4 शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हम numerical methods जो डिस्कस कर रहे थे उसमें आज के लेक्चर में हम न्यूमेरिकल क्वाड्रेचर पे बात करेंगे। न्यूमेरिकल क्वाड्रेचर का मतलब ये है कि आपको कोई इंटीग्रल या कोई इंटीग्रेशन गिवन होगी और आपको उसको अप्रोक्सीमेट मेथड से सॉल्व करना होगा। तो अप्रोक्सीमेट मेथड से सॉल्व करने के लिए जो न्यूमेरिकल क्वाड्रेचर के मेथड है उसमें हमारे पास तीन न्यूमेरिकल क्वाड्रेचर यूज हो रहे हैं। नंबर वन trapezoidal rule, जिसमें हम आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। नंबर टू सिम्पसन्स रूल, और सिम्पसन्स रूल्स में भी सिम्पसन वन थर्ड और सिम्पसन थ्री बाई एट आता है। लेकिन आज की वीडियो में हम न्यूमेरिकल क्वाड्रेचर का टॉपिक trapezoidal rule करने जा रहे हैं। और trapezoidal rule बेसिकली क्या होता है, ये हमें area under the curve find out करने में हेल्प करता है। यानी कि जो काम इंटीग्रेशन करती है, लेट से मेरे पास एक इंटीग्रल है जीरो से टू और मैं यहाँ पे कोई फंक्शन लिख दूं अपना, लेट से एक्सपोनेंशियल x dx, ये मैंने अपना एक फंक्शन लिख दिया। अब हम इसको इजीली इंटीग्रेट कर सकते हैं, राइट right? इसको इंटीग्रेट करना बहुत ही सिंपल है कि आप सिंपल क्या करें, एक्सपोनेंशियल x का इंटीग्रल एक्सपोनेंशियल x ही है, फिर इस पे लिमिट जीरो से टू की अप्लाई कर दीजिए। We can easily solve this integral. But अगर हमसे कहा जाए कि आपने अप्रोक्सीमेशन मेथड से इसको सॉल्व करना है, तो अप्रोक्सीमेशन मेथड से इंटीग्रेशन सॉल्व करने के लिए हमारे पास न्यूमेरिकल क्वाड्रेचर के मेथड्स होते हैं। और न्यूमेरिकल क्वाड्रेचर के मेथड में हमारे पास फर्स्ट मेथड है trapezoidal rule का, यानी कि हमने इसको एग्जैक्ट इंटीग्रेट नहीं करना, हमने इसको डायरेक्ट इंटीग्रेशन से वैल्यू नहीं निकालनी, बल्कि इसको अप्रोक्सीमेट मेथड से हमने इस पे काम करना है, यानी कि इसकी अप्रोक्सीमेशन वैल्यू निकालनी है। बेसिकली बेसिकली ये हमें area under the curve he find out करके देगा, लेकिन किस तरह से फाइंड आउट करके देगा। लेट से मेरे पास यहाँ पे कोई कर्व है, यहाँ पे कर्व ड्रॉ करते हैं, ये मेरे पास कोई कर्व है और मुझे मालूम करना है कि इसका एरिया अंडर द कर्व क्या है। एरिया अंडर द कर्व का मतलब ये है कि यहाँ पे कोई एक्स एक्सिस है, ये इसका वाई एक्सिस है, और एरिया अंडर द कर्व का मतलब ये है कि मुझे लेट से लिमिट है zero to A, A to B limit है ना। अब ये लिमिट मेरे पास ए है, मतलब ये वाला पॉइंट ए है और ये वाला पॉइंट बी है, और मुझे एरिया अंडर द कर्व निकालना है। इसका मतलब है कि मुझे ये सारा जितना इसने एरिया कवर किया हुआ है इस कर्व ने, मुझे ये फाइंड आउट करना है कि ये कितना स्क्वायर यूनिट का एरिया है, राइट। लिमिट अगर इसकी गिवन है ए टू बी, तो ये अच्छी बात है कि हमें ए टू बी का मतलब ये है कि अगर इंटीग्रेशन की लिमिट हमें गिवन है तो हम इजीली इसको इंटीग्रेट करके उसका एरिया निकाल सकते हैं, राइट। लेकिन trapezoidal rule क्या करता है या न्यूमेरिकल क्वाड्रेचर के मेथड में क्या होता है कि हमारे पास वो इसको एग्जैक्ट इंटीग्रेट नहीं करता, क्योंकि एग्जैक्ट इंटीग्रेट तो इस तरह से होता है जो मैंने अभी आपको प्रोसीजर बताया। trapezoidal rule ये करता है कि आपके कर्व को स्मॉल पार्ट्स में ब्रेक कर देता है, इस तरह से स्मॉल पार्ट्स में ब्रेक कर दिया।
अब जब हम इसको स्मॉल पार्ट्स में इस तरह से ब्रेक करते हैं, जो trapezoidal rule कर रहा होता है बेसिकली, फिर यहाँ पे मैं एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस की वैल्यू निकाल लूँ इस तरह से। अब ये जो स्मॉल पार्ट्स में हमने इसको ब्रेक किया है अपने कर्व को, तो यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट एक्स की वैल्यूज आ जाएंगी। लेट से मेरे पास ये वाला जो फर्स्ट पार्ट है ये यहाँ पे एक्स वन दे रहा है, ये एक्स टू दे रहा है, ये एक्स थ्री दे रहा है, ये एक्स फोर दे रहा है एंड सो ऑन। और इसी तरह से ये कर्व जो मेरे पास y is equals to f x का कर्व था, अब ये मुझे y की डिफरेंट वैल्यूज दे रहा है। इस पॉइंट पे आके ये मुझे वाई वन दे रहा है, ये मुझे वाई टू दे रहा है। अगर मैं इस पॉइंट पे आके अपने ग्राफ की वैल्यू निकालूं, यहाँ पे वाई थ्री मिल रहा है, यहाँ पे वाई फोर मिल रहा है एंड सो ऑन। तो basically trapezoidal rule in small parts पे काम कर रहा होता है और इन स्मॉल पार्ट्स को वो इस तरह से फॉर्मुलेट करता है कि आपके पास एरिया अंडर द कर्व, यानी कि आपका जो इनिशियल पॉइंट है पॉइंट ए और जो लास्ट पॉइंट है पॉइंट बी, यहाँ तक का आपको एरिया निकाल के दे देता है आपके कर्व का। ये आपका कर्व है, तो ये यहाँ से यहाँ तक का एरिया आपको निकाल के दे देगा, लेकिन वो काम करेगा इन स्मॉल पार्ट्स में। एग्जैक्ट आपको इंटीग्रेट, अ, करना है तो ये एग्जैक्ट इंटीग्रेशन का प्रोसीजर तो हमने पढ़ा हुआ है, चैप्टर सिक्स में इंटीग्रेशन हमने पढ़ी हुई है, लेकिन यहाँ पे अप्रोक्सीमेशन मेथड से न्यूमेरिकल क्वाड्रेचर के जरिए से trapezoidal rule सॉल्व करने का मेथड हम आज की वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पे अपना क्वेश्चन नंबर वन से अपना काम शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन में है कि आपको कुछ इंटीग्रल्स गिवन है और इसको अपने trapezoidal rule की हेल्प से सॉल्व करना है। और इसका Part 1 है हमारे पास integral zero to two exponential x d x. इसको हमने सॉल्व करना है, लेकिन साथ में उन्होंने हमें ये भी कह दिया कि जो इसके सब इंटरवल्स आपने बनाने हैं, जो हमने अभी पार्टीशन आपको बना के दिखाए थे कर्व में, वो आपने सिर्फ सिक्स इंटरवल्स बनाने हैं। सिक्स इंटरवल्स बना के आप हमें trapezoidal rule की हेल्प से इसका सॉल्यूशन निकाल के दें। तो स्टूडेंट यहाँ पे सबसे पहले trapezoidal rule का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए कि अगर आपके पास इस तरह से, अ, कोई भी trapezoidal rule अप्लाई करना है तो उसका फॉर्मूला ये होता है हमारे पास, यहाँ पे लिख देते हैं ताकि उसके अकॉर्डिंगली हम अपने फॉर्मूले को सेट कर सकें। ए टू बी यानी कि लिमिट अगर आपको गिवन है और कोई फंक्शन y का गिवन है और आप उसको इंटीग्रेट करने जा रहे हैं तो एरिया अंडर द कर्व मालूम करने के लिए एच अपॉन टू और साथ में why not, मतलब जो इनिशियल उसका y की वैल्यू होगी y naught plus two times of y one plus y two plus y three, और इसको मालूम करते जाइए कब तक के सेकेंड लास्ट पॉइंट तक, एन माइनस वन तक, और लास्ट में वाई एन जो लास्ट वाला पॉइंट होगा वो लास्ट में टू से बाहर होगा, राइट। तो ये फॉर्मूला है। अब ये इंटीग्रल हमारे पास गिवन है, इसमें जो y है यानी कि जिसमें फंक्शन है वो है हमारे पास एक्सपोनेंशियल x, राइट। और इसकी लिमिट अगर मैं यहाँ पे लिख दूं सॉल्यूशन अपना शुरू करने से पहले, यहाँ पे जो मेरे पास y है यानी कि जो f ऑफ x है ये है एक्सपोनेंशियल x, ये वाला, और इसमें जो a की वैल्यू है लोअर लिमिट ये है जीरो, अपर लिमिट b ये है टू, राइट। अब जब ये हमारे पास गिवन है तो हम इजीली इसका h निकाल सकते हैं। ये जो h यहाँ पे फॉर्मूले में यूज हो रहा है, basically h is equals to b minus a upon n। b क्या है यहाँ पे टू माइनस जीरो और n क्या है कि आपको कितने इंटरवल्स में इसको ब्रेक करना है, तो सिक्स में ब्रेक करना है तो हमने लिख दिया यहाँ पे सिक्स। तो h की वैल्यू आ गई टू अपॉन सिक्स यानी कि वन अपॉन थ्री। तो ये h की वैल्यू बहुत हमारे हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इसको हम अपने फॉर्मूले में भी यूज करेंगे और जब वैल्यूज निकाल रहे होंगे तब भी हम ये यूज करेंगे। अब स्टूडेंट जब ये h की वैल्यू हमारे पास आ गई वन अपॉन थ्री, तो अब हमने एक टेबल बनाना है और इसमें सारी x की वैल्यूज अपनी लिखनी है और उस x की वैल्यू पे हमारे पास जो फंक्शन की वैल्यू आ रही होगी हमने वो भी यहाँ पे मेंशन करनी है, राइट। तो x की वैल्यू हमने शुरू कहाँ से करनी है, जो आपका लोअर लिमिट होगा, लोअर लिमिट हमारे पास जीरो है तो हमने जीरो से अपना काम शुरू करना है और जीरो में मतलब हर x की वैल्यू में हम h को प्लस करवाते जाएंगे तो हमारे पास नेक्स्ट वैल्यू जनरेट होती चली जाएगी। तो जीरो प्लस h यानी कि zero plus one upon three is one upon three. अब one upon three plus one upon three is two upon three, फिर two upon three plus one upon three तो थ्री अपॉन थ्री जो कि इक्वल हो जाएगा वन के। अब one plus one upon three is four upon three, four upon three plus one upon three is five upon three, five upon three plus one upon three six upon three, six upon three that is equals to two. तो ये वैल्यूज आपके पास आ जाएंगी। और एक बात आप यहाँ पे ये भी याद रखनी है आपने कि अगर जितने इंटरवल्स हमें गिवन होंगे, यहाँ पे सिक्स इंटरवल्स हैं तो आपके पास सेवन वैल्यूज बन रही होंगी। लोअर लिमिट ए से शुरू होगा और इसकी जो एक्स की लास्ट वैल्यू होगी वो आपकी बी की वैल्यू होगी। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको याद रखनी है इसको सॉल्व करते हुए कि ए से अपना काम शुरू करना है और बी पे वो एंड करेगा और जितने इंटरवल्स आपको गिवन है उससे एक ज्यादा यानी कि टोटल सेवन एक्स की वैल्यूज आपके पास होंगी। अब इसके इंटरवल चेक करें, यहाँ से यहाँ तक पहला इंटरवल, यहाँ से यहाँ पे दूसरा इंटरवल, फिर ये तीसरा इंटरवल, ये चौथा इंटरवल, ये पांचवा इंटरवल और ये छठा इंटरवल, और सिक्स इंटरवल्स की ही हमने बात की थी शुरू में, तो सिक्स इंटरवल्स की वैल्यूज हमने फाइंड आउट करनी है यहाँ पे।
तो सिक्स इंटरवल्स बनाने के लिए हमें एक्स की सेवन वैल्यूज की जरूरत होगी। ओके, अब ये जो मेरे पास एफ ऑफ एक्स जो कि एक्सपोनेंशियल एक्स के इक्वल है, f of x is equals to exponential x. अब बारी बारी एक्स की जगह पे एक्स की वैल्यूज पुट करते चले जाएंगे। पहले एफ ऑफ जीरो यानी कि एक्स की जगह पे जीरो पुट कीजिए तो exponential zero equals to one होता है, तो जीरो पुट करने पे हमें आंसर मिल गया वन। अब क्या पुट करना है, एक्स की जगह पे वन अपॉन थ्री पुट कीजिए, आपके पास कैलकुलेटर मौजूद है तो एक्सपोनेंशियल की power one upon three put कीजिए तो आपको रिजल्ट मिलेगा one point three nine five six, right. ये सारी कैलकुलेटर से वैल्यूज निकलेंगी। सिर्फ ई की पावर टू अपॉन थ्री पुट करेंगे तो one point nine four seven seven, e की पावर वन पुट कीजिए तो two point seven one eight, e की power four upon three put कीजिए तो three point seven nine three six six, e की पावर फाइव अपॉन थ्री पुट कीजिए तो five point two nine four four nine, e की पावर टू पुट कीजिए तो seven point three eight nine zero five six. तो ये सारी वैल्यूज हमने फंक्शन की निकालनी है, यानी कि x भी आ गया और उसके साथ साथ उसकी फंक्शन की वैल्यूज भी हमारे पास आ गई है। अब करना क्या है स्टूडेंट्स, यहाँ पे आपको ये पता होगा कि ये जो पहली एफ ऑफ एक्स की वैल्यू निकली है इसको हम कहेंगे f of x naught, right, यानी कि फंक्शन की वैल्यू एक्स नॉट पे, फिर ये फंक्शन की वैल्यू एक्स वन पे, फिर ये है फंक्शन की वैल्यू एक्स टू पे, फिर ये फंक्शन की वैल्यू एक्स थ्री पे, और ये है फंक्शन की वैल्यू एक्स फोर पे, ये है फंक्शन की वैल्यू एक्स फाइव पे, और फिर लास्ट में फंक्शन की वैल्यू एक्स सिक्स पे। इसको अगर आप चाहें तो y naught, y one, y two ये भी नाम दे सकते हैं, ये आपके अपने ऊपर है, फंक्शन एफ नाम देना है या वाई नाम देना है, दोनों का मतलब सेम ही है कि हम एक्सपोनेंशियल एक्स की बात कर रहे हैं, राइट। अब अपने फंक्शन को हम सेट करते हैं। हमने यहाँ पे ये देख लिया कि हमारे पास टोटल एक्स सिक्स तक वैल्यू है। अब फॉर्मूला क्या होगा इसका, लिमिट ए टू बी, और ए टू बी हमें गिवन है, ये है जीरो और बी है टू, और वाई की वैल्यू है एक्सपोनेंशियल एक्स डी एक्स, ये किसके इक्वल हो जाएगा, एच अपॉन टू, एच की वैल्यू है one upon three upon two, और यहाँ पहले इसको सेट कर लीजिए, ये why not से अपना काम शुरू करना है, यानी कि इसको मैं एफ ऑफ एक्स नॉट भी कह सकती हूँ, f of x naught plus two multiply होगा किस किस से, y one, y two, y three, यानी कि अगर मैं इसको एफ ऑफ एक्स वन कह दूं plus f of x two plus f of x three plus f of x four, और ये कहाँ तक मल्टीप्लाई होगा, सेकेंड लास्ट, यानी कि एफ ऑफ एक्स फाइव तक प्लस एफ ऑफ एक्स फाइव तक।
ये टू से मल्टीप्लाई होगा। और जो लास्ट वाला है जिसको वाई एन कह रहे हैं, यहाँ पे एफ ऑफ एक्स सिक्स ये लास्ट में आ जाएगा, टू से बाहर होगा, मतलब टू इन सबसे मल्टीप्लाई होगा लेकिन एफ ऑफ एक्स सिक्स से मल्टीप्लाई नहीं होगा। यहाँ पे एक बड़ा ब्रैकेट बना देते हैं ताकि चीजें क्लियर हो। ये यहाँ से शुरू है और यहाँ पे ख़त्म है। टू के साथ बस ये चीज़ें मल्टीप्लाई हो रही हैं। इन ब्रैकेट को भी मैं ज़रा ऑब्वियस कर दूं ताकि आपको क्लियर हो जाए कि टू किस किस से मल्टीप्लाई हो रहा है। यहाँ से शुरू है और ये यहाँ पे ख़त्म है, टू यहाँ से टू मल्टीप्लाई हो रहा है। अब बस सारी वैल्यूज हमारे पास हैं, हम पुट करते हैं और इसका रिजल्ट निकालते हैं। तो ये है, अ, वन अपॉन थ्री अपॉन से, अ, अपॉन टू, तो ये हो जाएगा one upon six, f of x naught की वैल्यू है one plus f of x six की वैल्यू भी पहले लिख लेते हैं क्योंकि ये भी टू से बाहर है, plus seven point three eight nine zero five six. अब जो भी टू से मल्टीप्लाई हो रही है वो सारी यहाँ पे हम वैल्यूज लिख देते हैं। एफ ऑफ एक्स वन यानी कि ये हो जाएगा one point three nine five six plus f of x two one point nine four seven seven plus f of x three two point seven one eight plus f of x four यानी कि three point seven nine three six six plus f of x five यानी कि five point two nine four four nine, right. अब यहाँ पे आके क्या करना है, हमने सिंप्लीफिकेशन करनी है। वन अपॉन सिक्स तो बाहर मौजूद है, seven point three eight nine zero five six को जब प्लस वन करवाएंगे तो ये तो सिंपल आ जाएगा eight point three eight nine zero five six plus two times of इन सारी वैल्यूज को आप ऐड कीजिए तो ये आपके पास आ जाएगा thirty point two nine eight nine. अब इसको टू से मल्टीप्लाई करवाते हैं। इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हैं कि ये हम टी सिक्स निकालने जा रहे हैं, यानी कि टी एन इंटरवल्स कितने हैं, सिक्स इंटरवल्स हैं, तो हम टी सिक्स लिख दें या ये लिख दें लेफ्ट हैंड साइड पे, तो इट्स ओके। तो टी सिक्स किसके इक्वल हो गया, वन अपॉन सिक्स। अब इसको टू से मल्टीप्लाई कीजिए पहले और फिर लाके एट पॉइंट थ्री एट से प्लस कर दीजिए, you will get thirty eight point six eight seven. और जब लास्ट में आप इसको सिक्स से डिवाइड करेंगे you will get six point four four eight one zero five. तो ये आपके पास।
एरिया अंडर द कर्व आ गया। चाहे तो आगे स्क्वायर यूनिट लिखना चाहें तो स्क्वायर यूनिट लिख दें, वरना यहाँ पे आके हमारा रिजल्ट trapezoidal rule की हेल्प से हमने area under the curve find out कर लिया है और यही इसका फाइनल रिजल्ट है, राइट। अगर आपको चेक करना है कि आपका रिजल्ट ये ठीक है या नहीं है तो एक हिंट मैं आपको देती हूँ, उसको जरा फॉलो कीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपका ये रिजल्ट अप्रोक्सीमेट रिजल्ट कितना एक्यूरेट आ रहा है। आप ये काम करें कि ये इंटीग्रल आपको गिवन है, आप इसका इंटीग्रेशन फाइंड आउट कर लें। इंटीग्रेशन तो हमने सीखी हुई है, इंटीग्रेशन किस तरह से फाइंड आउट की जाती है। एक्सपोनेंशियल एक्स का इंटीग्रल एक्सपोनेंशियल एक्स ही होगा, लिमिट जाएगी इसकी जीरो से टू, फिर exponential two minus exponential zero, exponential two से रिजल्ट क्या आना है, एक्सपोनेंशियल टू से रिजल्ट आएगा आपका seven point three eight nine zero five और एक्सपोनेंशियल जीरो से रिजल्ट आएगा वन। जब माइनस वन करेंगे तो आपके पास रिजल्ट आएगा six point three eight nine zero. ये इसका एग्जैक्ट रिजल्ट है। अब यही जब हमने इसी फंक्शन को जब trapezoidal rule की हेल्प से हमने सॉल्व किया तो रिजल्ट आया सिक्स पॉइंट फोर फोर। तो ये एग्जैक्ट रिजल्ट नहीं आया, this is the approximate result, और इसके कुछ करीब करीब भी आया है। अगर आपने इसका एरर निकालना है तो उसको माइनस करके आप इसका एरर भी चेक कर सकते हैं कि कितना एरर इसमें आता है, क्योंकि this is not the actual result, this is the approximate result. Actual result इसका ये होगा, लेकिन हमने इसको trapezoidal rule की हेल्प से सॉल्व करना था। तो दिस इज द प्रोसीजर कि आप trapezoidal rule की हेल्प से area under the curve find out कर सकते हैं। अब इसका पार्ट टू हमारे पास है। पार्ट टू में लिमिट है वन से थ्री और one upon under root x, ये हमारा फंक्शन है डी एक्स, और जो इंटरवल्स हमें गिवन है ये है फाइव, यानी कि हमने फाइव इंटरवल्स पे काम करते हुए इसका रिजल्ट फाइंड आउट करना है, राइट। तो स्टूडेंट सबसे पहले यहाँ पे हम अपना फंक्शन लिखते हैं। फंक्शन हमारे पास है f of x that is equals to one upon root x. जो भी ये इंटीग्रेशन के अंदर फंक्शन होगा वो हमारा एफ ऑफ एक्स होगा, और यहाँ पे ए यानी कि लोअर लिमिट है वन, बी यानी कि अपर लिमिट है थ्री, और जब एच निकालने जाएंगे इसका, एच निकालते हैं b minus a upon n करके, तो b माइनस ए यानी कि three minus one upon intervals कितने हैं फाइव, तो टू अपॉन फाइव, तो एच की वैल्यू आ जाएगी three minus one that is two, और ये है फाइव, तो इस तरह से हमारा ये एच आ जाएगा जो कि है टू अपॉन फाइव।
राइट। अब हमने क्या करना है कि इस टू अपॉन फाइव का इंटरवल लेते हुए अपनी एक्स की वैल्यूज निकालनी है। यहाँ पे लिखनी है एक्स की वैल्यूज और इस वाले कॉलम में लिखेंगे हम एफ ऑफ एक्स की वैल्यूज। अब एक्स की वैल्यूज हमने कहाँ से शुरू करनी है, जो लोअर लिमिट आपके पास होगा, लोअर लिमिट हमारे पास वन है तो वन से हमने एक्स की वैल्यूज शुरू करनी है और अगली वैल्यू लाने के लिए हमने, हमको एच को प्लस करते रहना है। तो one plus two upon five is seven upon five, seven upon five plus two upon five is nine upon five, plus two upon five is eleven upon five, plus two upon five is thirteen upon five and plus two upon five is fifteen upon five और फिफ्टीन अपॉन फाइव को सिंप्लीफाई करेंगे वी विल गेट थ्री। अब इसमें हमने एफ ऑफ एक्स की वैल्यू निकाल ली है, यानी कि ये जो फंक्शन हमारे पास है f of x is equals to one upon root x. अब यहाँ पे एक्स की वैल्यू चेंज करते रहना है, पहले हमने वन रखना है, f of one is equals to one upon root one, तो one upon root one is equals to one. फिर एक्स की जगह पे हमने रखना है सेवन अपॉन फाइव, तो सेवन अपॉन फाइव जब रखेंगे तो one upon under root seven upon five आप कैलकुलेटर में डालिए, you will get zero point eight four five one five. फिर कैलकुलेटर में डालिए one upon root nine upon five, you will get zero point seven four five three five five. फिर इलेवन अपॉन फाइव यानी कि one upon root eleven upon five, you will get zero point six seven four one nine nine. Then one upon root thirteen upon five, you will get zero point six two zero one seven. One upon root x की जगह पे थ्री पुट कीजिए, you will get zero point five seven seven three five. तो ये हमने सारे अपने फंक्शंस की वैल्यूज निकाल ली हैं। पहले x की निकाली है, x की लोअर लिमिट से अपना काम शुरू किया है और ग्रेजुअली उसमें हमने h को पुट करते, h को ऐड करते रहे हैं तो हमारे पास अगली वैल्यूज आ गई हैं। और टोटल फाइव इंटरवल्स बनाने थे तो x की टोटल सिक्स वैल्यूज होनी चाहिए, दैट इज सिक्स। अब मुझे फॉर्मूला यूज करना है trapezoidal rule का, तो वन बाय थ्री, वन और अपर लिमिट है three, under root x d x is equals to h upon two. Formula मैंने आपको लिखना सिखाया हुआ है। एफ ऑफ एक्स नॉट, अच्छा ये पहले मैं बता दूं कि एफ ऑफ एक्स की कौन कौन सी वैल्यू है। ये है एफ ऑफ एक्स नॉट की वैल्यू, ये है एफ ऑफ एक्स वन की वैल्यू, ये है एफ ऑफ एक्स टू की वैल्यू, यहाँ पे ये है एफ ऑफ एक्स थ्री की वैल्यू, ये है एक्स फोर की वैल्यू और ये है एक्स फाइव की वैल्यू। तो पहली और जो लास्ट वैल्यू है ये टू से बाहर होगी, लास्ट वैल्यू भी हम पहले ही लिख देते हैं, ये टू से बाहर होगी, बाकी सारे टू के मल्टीपल के अंदर होंगी। F of x one plus f of x two plus f of x three plus f of x four.
एच की वैल्यू है two upon five upon two, f of x naught is one और f of x five is zero point five seven seven three five. बाकी जो टू का मल्टीपल है एफ ऑफ एक्स वन यानी कि zero point eight four five one five, f of x two ये है zero point seven four five three five five, f of x three ये है zero point six seven four one nine nine plus f of x four that is zero point six two zero one seven. ये टू से मल्टीप्लाई होगा, बाकी ये कंप्लीट ब्रैकेट। तो two upon five upon two, two से टू कैंसिल होकर सिर्फ वन अपॉन फाइव रह जाएगा यहाँ पे। और इसको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे, अब इसको एज इट इज आप कैलकुलेटर में डालिए तो one plus zero point five seven seven three five तो अलग है, तो पहले हम इन सबको ऐड कर लेते हैं, इन चारों को। इसको कैलकुलेटर में डालिए, you will get two point eight eight, just wait, two point eight eight four eight seven four. अब इसको टू से मल्टीप्लाई कीजिए, यू विल गेट, ये दो टर्म्स तो एज इट इज हैं, या इनको भी प्लस कर लें पहले, ये one point five seven seven three five और जब इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे you will get five point seven six nine seven four eight. अब इसको प्लस कर दीजिए यहाँ पे, जब इन दोनों को प्लस करेंगे the result is one upon five से अगले स्टेप में, अ, करेंगे, ये है seven point three four seven zero nine eight और डिवाइडेड बाय फाइव करेंगे, the final answer will be one point four six nine four. फिर इसको राउंड ऑफ कर देंगे तो बस टू तक हम यहाँ पे लिख देते हैं राउंड ऑफ करने के बाद। तो ये मेरे पास इसका रिजल्ट आ गया है, यानी कि टी फाइव का रिजल्ट आ गया है, एरिया अंडर द कर्व। अब अगेन इसको आप रीचेक करें तो one upon under root x को आप इंटीग्रेट करें, लिमिट अप्लाई करें वन टू थ्री, तो इसका एग्जैक्ट रिजल्ट आ जाएगा। But this is the approximate result. आपको समझ में आ जाएगा कि ये कितना इसमें एरर मौजूद है, कितनी अप्रोक्सीमेशन है और कितना ये अपने एग्जैक्ट वैल्यू से दूर है। This is the approximate result. अब इसका नेक्स्ट पार्ट है पार्ट थ्री, और इसमें है जीरो से पाई बाय टू और फंक्शन है साइन एक्स डी एक्स। अब इसको सॉल्व करने के लिए पहले अपने फंक्शन को रीराइट करते हैं। फंक्शन इज साइन एक्स और इसके जो एन है वो क्वेश्चन में गिवन है सेवन इंटरवल्स हैं, यानी कि इसमें जो एन की वैल्यूज होंगी वो है सेवन।
ए की वैल्यू है जीरो, बी की वैल्यू है pi by two upper limit जो है, और एन है सेवन। तो यहाँ से हम अपना बी निकाल सकते हैं, b is equals to, sorry h निकाल सकते हैं, h is equals to b minus a upon n। अब बी कितना है, pi by two minus zero divided by seven, यानी कि पाई बाय फोर्टीन। तो एच की वैल्यू तो हमारे पास आ गई है, एच की वैल्यू है पाई बाय फोर्टीन, राइट। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे डिफरेंट वैल्यूज लेनी है और फंक्शन की वैल्यूज पुट करके अपना रिजल्ट यहाँ पे हमने निकालना है। तो x की पहले डिफरेंट वैल्यूज हम यहाँ पे असाइन करते हैं। X की वैल्यू शुरू करेंगे जीरो से, zero plus pi by fourteen is pi by fourteen, then pi by fourteen plus pi by fourteen is pi by seven, pi by seven plus pi by fourteen is three pi upon fourteen, then two pi upon seven, then five pi upon fourteen, then five pi upon fourteen plus pi by fourteen is three pi by upon seven. इसको आप प्लस करते रहिए पाई बाय फोर्टीन को, then in the end pi by two, three pi by by seven plus pi by fourteen is pi by two. अब यहाँ पे एफ ऑफ एक्स की वैल्यू निकालते हैं। ये हमारे पास एक्स की वैल्यूज थी ऊपर वाली और नीचे होंगी हमारे पास एफ ऑफ एक्स की वैल्यूज। तो फंक्शन क्या है, साइन एक्स। फंक्शन हमारे पास है f of x is equals to sine x. अब एक्स की जगह पे पहले जीरो पुट कर दीजिए, साइन जीरो is zero, calculator को रेडियन में रखिएगा। Pi by fourteen sine pi by fourteen is zero point two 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 five two. फिर पाई बाय सेवन पुट कीजिए, you will get zero point four three three eight. फिर थ्री पाई बाय फोर्टीन यानी कि sine three pi upon fourteen is zero point six two three four eight nine. Then sine 2 pi upon 7, you will get 0.781831. 5 pi by upon 14, you will get 0.90097. फिर sine 3 pi upon 7, 0.974927. फिर लास्ट में sine pi by 2, you will get 1. तो सारी वैल्यूज हमारे पास आ गई हैं। यहाँ पे trapezoidal rule का फॉर्मूला लिखते हैं और ये वैल्यूज पुट करते हैं।
लेकिन उससे भी पहले आप ये देख लीजिए कि ये पहली वैल्यू हमारे पास है एफ ऑफ एक्स नॉट की वैल्यू, ये है एफ ऑफ एक्स वन, ये है एफ ऑफ एक्स टू। ये लिखने की जरूरत तो नहीं है बट अपनी आसानी के लिए इसको लिख लिया करें। F of x four, f of x five, ये है एफ ऑफ एक्स सिक्स और लास्ट में ये है f of x seven, right. अब फॉर्मूला में ये कहता है trapezoidal rule का कि लिमिट अप्लाई करें ए टू बी और साथ में f of x d x है, तो यहाँ पे होगा एच अपॉन टू और पहली वैल्यू है एफ ऑफ एक्स नॉट, ये एज इट इज आएगी और last value as it is आएगी एफ ऑफ एक्स सेवन। बाकी जितनी भी वैल्यूज हैं वो टू से मल्टीप्लाई होंगी, यानी कि एफ ऑफ एक्स वन से अपना काम शुरू करेंगे plus f of x two, और ये सारी वैल्यूज ऐड कहाँ तक होंगी, सारी values f of x three, f of x four, x five, ये ऐड होंगी एफ ऑफ एक्स सिक्स तक। सारी वैल्यूज यहाँ पे लिख लीजिएगा, राइट। ये पहले टू से मल्टीप्लाई होंगी और बाद में एच बाई टू। अब फॉर्मूला में सारी वैल्यूज पुट करते हैं। एच क्या है, पाई बाई फोर्टीन, तो ये हो जाएगा pi by twenty eight. F of x naught है zero, f of x one है वन, प्लस टू मल्टीप्लाई होगा इन सारी वैल्यूज के साथ। एफ ऑफ एक्स वन से अपना काम शुरू करें और ख़त्म करें एक्स सिक्स तक, यहाँ तक। अब इसको प्लस करके डायरेक्ट हम यहाँ पे लिखते हैं, इसको प्लस करके हमारे पास आएगा three point nine three, round off करके सेवन सिक्स तक स्टॉप कर सकते हैं, राइट। अब इसका फर्दर यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं, पाई बाय ट्वेंटी एट और यहाँ पे हमारे पास जब ये ऐड होगी, मतलब पहले इसको मल्टीप्लाई करवाना है three point nine three seven six को जब टू से मल्टीप्लाई करवाएंगे we will get seven point eight seven five two three nine, और जब प्लस वन होगा, प्लस वन होके eight point eight seven five two three nine, फिर इसको पाई से मल्टीप्लाई कीजिए, you will get twenty seven point eight eight two three, और डिवाइड करवा दीजिए ट्वेंटी एट के साथ, तो टी सेवन आपके पास आ जाएगा zero point nine nine five eight zero zero. This is the area under the curve by using trapezoidal rule. ये आपका फाइनल रिजल्ट है, यानी कि जो अप्रोक्सीमेशन, अ, हमने एरिया अंडर द कर्व निकाला है वो है zero point nine nine five eight zero zero. अगर आप चाहते हैं कि इसको, अ, देखें कि ये अपने एक्चुअल वैल्यू से कितना दूर है, तो आप साइन एक्स को इंटीग्रेट कीजिए, लिमिट अप्लाई करें जीरो से पाई बाई टू और चेक कर लें, इसका एग्जैक्ट रिजल्ट आपके पास आ जाएगा। एग्जैक्ट रिजल्ट को आप अपने अप्रोक्सीमेट रिजल्ट से मैच करके देख सकते हैं कि कितना ये अपने एक्चुअल रिजल्ट से दूर है और कितना इसमें एरर मौजूद है।
अब इसका पार्ट फोर करने जा रहे हैं। पार्ट फोर में जो लिमिट्स हैं जीरो से वन पॉइंट फोर और फंक्शन है हमारे पास minus x square d x और इसमें जो इंटरवल्स बनाने हैं वो है फाइव, यानी कि n is equals to five. अब इसको सॉल्व करने के लिए अपना फंक्शन लिखते हैं। यहाँ पे फंक्शन हमारे पास है exponential minus x square, a की वैल्यू है जीरो, बी की वैल्यू है one point four, h find out करने के लिए b माइनस ए यानी कि one point four minus zero divided by five, you will get h that is equals to zero point two eight. This is the value of h, right? अब एक बॉक्स बना के अपनी सारी वैल्यूज यहाँ पे लिखते हैं। शुरू करते हैं हम लोअर लिमिट यानी कि जीरो से, तो ऊपर वाली सारी वैल्यूज x की होंगी और नीचे वाली एफ ऑफ एक्स की होंगी। शुरू करते हैं हम जीरो से। अब zero plus zero point two eight, zero point two eight add करते रहना है। Zero plus zero point two eight you will get zero point two eight. अब जीरो पॉइंट टू एट में प्लस जीरो पॉइंट टू एट करें, you will get zero point five six. Zero point five six plus zero point two eight you will get zero point eight four. Then plus zero point two eight you will get one point two, then in the last one point four. अब फाइव इंटरवल्स था तो सिक्स वैल्यूज होनी चाहिए थी, one two three four five six values हैं। तो फंक्शन है आपका एक्सपोनेंशियल माइनस एक्स स्क्वायर। अब इस x की जगह पे आप जीरो पुट करें, यू विल गेट वन। फिर इस x की जगह पे जीरो पॉइंट टू एट पुट करें, यानी कि एक्सपोनेंशियल कैलकुलेटर में लिखिए माइनस जीरो पॉइंट टू एट का स्क्वायर कीजिए, यू विल गेट zero point nine two four five nine. फिर x की जगह पे जीरो पॉइंट फाइव सिक्स रखिए, you will get zero point seven three zero eight. फिर जीरो पॉइंट एट फोर रखिए, you will get zero point four nine three eight one two. फिर वन पॉइंट टू रखिए x की जगह पे, you will get zero point two eight five two four seven. फिर वन पॉइंट फोर रखिए, you will get zero point one four zero eight six. तो ये x की वैल्यूज बस चेंज करनी है, दैट्स इट। ये x की वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे और कैलकुलेटर में इसको, अ, इंसर्ट करके आप x की डिफरेंट वैल्यू से अपना रिजल्ट निकाल सकते हैं। देन trapezoidal rule यूज करने के लिए जीरो से one point four exponential minus x square d x is equals to h by two और इसमें f of x naught plus f of, अब ये क्या होगा, एक्स नॉट है, x one, x two, x three, x four, x five ये एज इट इज आ जाएगा, फिर बाकी टू मल्टीप्लाई होगा एफ ऑफ एक्स वन से plus f of x two से plus f of x three से plus f of x four से। टू इससे मल्टीप्लाई होगा और फिर एच अपॉन टू इन सबसे। एच की वैल्यू है जीरो पॉइंट टू एट, इसको डिवाइड करना है हमने टू से। F of x naught you will get one, f of x five ये लास्ट वाली वैल्यू zero point one four zero eight six, और टू को मल्टीप्लाई करवाना है एफ ऑफ एक्स वन, ये वाली वैल्यू, ये, ये और ये, ये चारों कैलकुलेटर में डालिए, प्लस कीजिए, यू विल गेट, डायरेक्ट लिख देती हूँ यहाँ पे two point four three four four five round off करके, राइट। अब ये है zero point two eight upon two, अब इनको प्लस करने से तो ये आ जाएगा one point one four zero eight six, और जब इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे you will get four point eight six eight eight nine eight. अब इनको प्लस कर दीजिए जीरो पॉइंट टू एट, तो ये रिजल्ट आएगा six point zero zero nine seven five eight. और जब इसको हम जीरो पॉइंट टू एट से मल्टीप्लाई, पहले मल्टीप्लाई कीजिए तो रिजल्ट आएगा one point six eight two seven three two two four, और इसको डिवाइड कर दीजिए आप टू से, तो फाइनल रिजल्ट आ जाएगा, यानी कि टी फाइव का रिजल्ट आपके पास आ जाएगा, that is equals to zero point eight four one three six six है, लेकिन इसको राउंड ऑफ करके वन थ्री सेवन जीरो ये हो जाएगा। तो ये हमारे पास approximate area under the curve आ गया है यहाँ पे। तो इस तरह हमने trapezoidal rule की हेल्प से area under the curve find out कर लिया। और अगेन अगर आपको चेक करना है कि ये अपने एक्चुअल वैल्यू से कितना दूर है तो आप इसको डायरेक्टली इंटीग्रेट कीजिए, तो इसका आंसर इसके करीब करीब आएगा, तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये अप्रोक्सीमेट रिजल्ट अपने एक्चुअल रिजल्ट से कितना दूर है। स्टूडेंट यहाँ पे हमने trapezoidal rule कंप्लीट कर लिया है, इसके चारों पार्ट्स हमने कर लिए हैं। इसके फर्दर न्यूमेरिकल क्वाड्रेचर के, अ, मेथड्स देखने के लिए मेरी नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा। थैंक यू सो मच कि आपने एंड तक मेरी वीडियो देखी।